पिछले कुछ दिनों से सिर्मार जिला में डेंगू के मामलों में बड़ी तेजी आई है और बीते कल ही 21 नए मामले सामने आए हैं जिला में अभी तक डेंगू के 665 मामले आचुके हैं स्वास्ते विभाग लगातार लोगों को डेंगू से बचाव और साफ धानियों बारे जागरू कर रहा है लेकिन फिर भी डेंगू के मामलों में जापा होता जा रहा है अब मासम में बदलाव के चलते डेंगू के मामलों में कमी आने की उमीद है लेकिन फिर भी विभाग लोगों को जागरू कर रहा है उन्हें पूरी बाजू के कपड़े पहनने और गड़ो आदी में पानी को खटा ना होने बारे भी जागरू कर रहा है सियमो, सिर्मोर, डॉक्टर अजे पाठक में बताया कि जिला में डेंगू के अभी तक 655 मामले आ चुके हैं और कल भी 21 मामले सामने आए हैं अवशा होने से अब डेंगू के खत्म होने की उमीद है लेकिन बावचुदिस के विभाग, टेस्टिंग और चागरू कता लगा अतार पड़ा रहा है, उन्होंने बताया कि कल डेंगू को लेकर एक समिक्षा बैठकाय उजित की गई थी, जिसमें साफ हुआ कि जिला में डेंगू से कोई मौत नहीं हुई है और जो दोनों मौते हुई हैं वे अन्ने कार्णों से हुई हैं नहान से हमारे समवादा था ज तो अब क्योंकि बारिश हो गई है, टेंपरेचर थोड़ा गिर गया है तो हम उमीद करते हैं कि मच्छर कम हो जाएगा या मच्छर खतम हो जाएगा और डेंगू अब खात्मे की तरफ चल पड़ेगा लेकिन जब तक डेंगू है हम पूरे प्रयास हम कर रहे हैं घर घर त रपरद की बात हो रही थी मेडिया में के दो डेंगू से कल हमने डिस्ट्रिक्ट रिवीघ मिट्रिक की मीटिंग की थी उनकी रिपोर्ट्स को उनकी tohres को जहां जहां दाखिल हुए थे वहां की उनकी history को हमने पूरा से खंगाला है तो जो medical college में death होई थी यहां वो तो सदन डेथ हुई थी एकदम अचानक हुई थी तो ऐसा लगता है कि वो काडियो के टियालोजी थी उसकी और दूसरी जो लड़की थी मौलाना में मेडिकल कॉलेज में जाकर डेथ हुई थी वहां भी उन्होंने दो तिन उसके रखे हैं डाइगनोसिज डेंगू के इलाव चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बेल आइकॉन को दबाना न भूलें